आप देख रहे हैं आवाज इंडिया टीवी यह है प्राइम टाइम इससे पहले भी पीम केर फंड से खरीदे गए वेंटिलेटर पर हमने देश को बताया था कि इसमें बहुत बड़ा ब्रस्टाचार हुआ है और अपने ही दोस्तों की फ्रॉड कमपनियों को फाइदा पहु सर बनाकर देश को संकट की घड़ी में भी लूट रहे हैं देशवासियों की जान खत्रे में डाल रहे हैं और हाँ फिर भी वही लोग राश्ट्र भक्त है क्योंकि हमारी राश्ट्र भक्ती नाम कपड़े भाशा से पहचाने जाने लगी है अब यह बात सामने आई है कि ज याने उनकी है जिनोंने मोदी जी को 20 लाख रुपे का सूट सिला कर दिया था करोना महामारी के दवरान कई अस्पतालों में खराब वेंटिलेटर सप्लाई किये जाने के मामले में बॉंबे हाई कोड की अवरंगाबाद बेंच ने केंदर में सत्तारूड मोदी सरकार को फ खराब पाए गए हैं कई अस्पतालों ने इन मामलों में वेंटिलेटर की खराबी की शिकायत के चलते मरिजों की मौत होने की बाद भी कही थी इस कड़ी में पत्रकार रनविजय सिंग ने ट्वीट कर मोदी सरकार पर सवाल खड़े कर दिये हैं उन्होंने लिका है कि बॉ वेंटिलेटर बनाने वाली कमपनी का नाम छोती CNC हैं ये कमपनी सूरत के उस वयापारी की है जिसने PM मोदी को सूट गिप्ट किया था दर असल बॉंबे हाय कोट ने मंगलवार को मोदी सरकार से ये सवाल किया था कि खराब वेंटिलेटर के लिए उनके पास क्या उपाय है जिस पर केंद्रिय सौस्तम अंतराले द्वारा जवाब में कहा गया कि इन वेंटिलेटर्स की सप्लाई PM के एरफंड के तहट नहीं की गई आपको बता दे कि असपतालों को सप्लाई किये गए इन खराव वेंटिलेटर्स को गुझरातकी जोती CNC अतोमेशन लिमीटेट कंपनी द्वारा बनाया गया है आपको पताई होगा कि गुजरात की इस कमपनी द्वारा निर्मित किये गए वेंटिनेटर्स काफी विवादों में रहे चुके है दर असल जोती CNC एटमेशन लिमिटेट कमपनी के प्रमोटर उस बिजनेस परिवार से जूड़े हुए है जिनोंने साल 2015 में देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोधी को उनका नाम लिखा हुआ सूट तोहपे में दिया था जो की काफी महेंगा भी था और सोशल मीडिया पर इसके काफी चर्चे भी हुए थे अगर आपकी भी कोई फ्रॉड कमपनी है तो आप भी एक अच्छा सा कोट प्रधान सेवक को बना कर दे सकते हैं और एवज में आप अपनी कमपनी के लिए सरकारी ओर्डर भी ले सकते हैं जो प्रधान सेवक को कोट गिप्ट करेंगे वो देश भक्त कहलाएंगे बाकी को अंधभग जो है पाकिस्तान तक छोड़कर ही दम लेंगे प्रधान सेवक ने और एक स्वर्निंग सोपन दिखाया था यह भारत की एकॉनामी पाच ट्रिलियन वाली होगी और हम विश्व गुरु कहलाएंगे जो सपना अब सच होता हुआ नजर आ रहा है विश्व गुरु को इतना लाचार बना दिया गया है कि इसको रूस, अमेरिका, ब्रिटन, फ्रांस, आस्ट्रेलिया, जर्मनी, चीन, सौधी अरब और संयुक्त अरब अमिरात, सिंगापूर इन देशों ने मदद की और अब केनिया जैसा गरीब देश भी भारत की मदद के लिए सामने आया है केनिया ने भारत को बाराटन अनाजदान किया है इसके लिए विदेश से मदद न लेने का मनमौन सिंग का फैसला बदल दिया गया है कोवीट की दूसरी लहर में जब खुद भारत की सरकार हर मोर्चेपल विफल हुई ऐसे विकट दोर में जब दुनिया भर के कई देशों ने भारत की मदद के लिए हाथ आगे बढ़ाया है अब इस रिंकला में केनिया भी शामिल हो गया है केनिया ने कोवीट 19 राहत प्रयास के तोर भारतिय जनता के लिए बाराटन अनाच का दान किया है केनिया शाशन की ओर से जयारी एक बयान में कहा गया है कि कोवीट 19 की दूसरी लहर से प्रभावित भारत की सहयता के लिए इंडियन रेट क्रॉट सोसाइटी को बाराटन खाद्यान दान में दिये जाएंगे जिनका उत्पादन केनिया में ही हुआ है इनमें चाय, कौफी और मुंपली आदिश शामिल है इन सभी सामुग्रियों का पैकेट टैयार किया जाएगा और आवशक्ता के अनुसार माराष्ट में वितरित किया जाएगा भारत ने इस अफरीके देश के उच्छा युक्त बिली बेट ने बयान जारी कर कहा है कि हम इस मुश्किल के दौर में भारत के साथ खड़े है इस बाराटन खाद्य सामुग्री को सरकार के सुपृत करने नई दिली से चल कर माराष्ट की राजधानी मुंबई पहुचे बिली बेट ने कहा कि ये दान उन लोगों को दिया जाएगा जो लोग करोना वारियर के तौर पर दुसरों की जान बचाने के लिए घंटों तक म खुसरों खान ने इस दान पर कहा कि ये दान उस सहनभूती का प्रतिक है जो केनिया के लोगों के दिलों में भारत के लोगों के लिए है यहादान हमें एक बार फिर से आश्वस्त करता है कि केनिया हमारी लिए हर बिकट परिस्तितियों में मजबूती से खड़ा है मालूम कि 16 साल पहले तात्कालीन प्रधान मंत्री डॉक्टर मनमन सिंग ने ये फैसला लिया था कि दुनिया भर के अपनी मजबूत और आत्मन निर्बर्च भी बनाने के लिए अब भारत किसी भी दूसरे देशों से कोई दान या मदद या पैसा नहीं लेगा लेकिन मोधी सरकार न दान लेना या ना लेना कोई बुरी बात नहीं है लेकिन किसी गरीब देश को ये लगे कि भारत की सरकार अपने कोरोना वारियस तक को इस बुरे वक्त में साहियता नहीं कर पा रही है और उन्हें मदद देनी चाहिए ये अच्रज की बात है इससे दुनिया में हमारे इतरुत्व में देश की छबी को तार-तार होते हुए देख रहे हैं इसी सिलसले में हिंदुस्तान अवाम मोर्चा के अद्देक्ष और बिहार के पुर्व मुख्यमंत्री जितन राम मांजी ने भी पीम पर निशाना साधा बोले हिम्मत है तो डेट सर्टिपिकेट पर भी की लगा दो मोधी की तजबीर बिहार में एंडिये की सहयोगी पार्टी हिंदुस्तानी अवाम मोर्चा के प्रमु जितन राम मांजी के सियासे सूर अक्सर बदलते रहते हैं कभी वह एंडिये के पक्ष में हैं तो कभी विरोध में बयान बाजी करने के लिए सुर्कियों म बने रहते हैं आपको बता दे की हाल ही में उन्होंने बिहार में नितिश सरकार द्वारा कोरोना संक्रमन के कंट्रोल किये जाने को लेकर उठाएगे कदमों की तारीच भी की थी अब उन्होंने करोना महामारी को लेकर प्यम मोधी सरकार पर निशाना साधा है बिहार के पुर्व मुख्य मंत्री और हिंदुस्थानी अवाम मोर्चा के अध्यक्ष जीतन राम मांजी ने बिना नाम लिये ही देश के प्रधान मंत्री नरिंद्र मोदी को आड़े हाथ लिया है दरसल कोरोना वैक्सीन लगवाय जाने पर दिये जा रहे है तिका करन सर्टिपिकेट पर पियम मोदी की तस्वीर लगी हुए इस पर PM मोधी को घेरते हुए जितन राममान जी ने ट्वीट किया है उन्होंने ट्वीट कर लिखा है कि वैक्सिन के सर्टिपिकेट पर यदि तस्वीर लगाने का इतना ही शौक है तो कोरोना से हो रही मृत्यू के डेट सर्टिपिकेट पर भी तस्वीर मोधी की लगाई ज उनका कहना है कि को वैक्सिन का दूसरा डोज लगाई जाने के बाद मुझे सर्टिपिकेट डिया गया है जिनमें प्रधान मंत्री मोधी की तस्वीर लगाई गई है देश की सम्वेधानिक संस्थावों में सर्वसर्वाराश्ट्रपती होते हैं इस नाते सर्टिपिकेट पर उनकी ही तस्वीर होनी चाहिए या फिर राज्य के मुख्यमंत्री की हिंदुस्तानी अवाम मुर्चा के अध्यक्ष जितन राम मांजी से पहले भी कई विपक्ष नेताओं ने करोना टिका करन के सर्टिपिकेट पर पीम मोदी की तस्वीर को लेकर आपती जाहिर की है में हुई मौते का जिम्मेदार भी वो क्यों नहीं हो रही है यह बीजेपी की राष्टरवादी सरकार है जो देश की साख बढ़ाने की बजाए कम कर रही है फिर भी यह महान ही है इन्हें गंगा में तेरती लाशे नहीं दिखती इन्हें भूक से मरते गरीब परवार नही करमचारी पुलिस की सिफाई जवान नहीं दिखते वैक्सिन के लिए इंतजार करते चेहरे नहीं दिखते इन्हें दिखता है कुम का मेला पश्चिम बंगाल की गद्धी हिंदु मुसल्मान समशान और कबरस्थान बाकि आप खुद समझदार है आप देख रहे हैं